हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माई चैनल, आज मैं मलाई से मोदग बनाने जा रही हूँ लेस स्टार्ट ये मैंने बन कप मलाई ली है, मिल्क पाउडर लिया है, सुगर को मैंने पीस लिया है और टू टेवल स्पून मैंने कोका पाउडर लिया है अब कड़ाई को मैंने गैस पर रख दिया है, इसमें मैं मलाई एट करूँगी इसको चलाऊँगी, इसमें मैंने मिल्क पाउडर एट किया है अगर आपके पास घी नहीं है तो आप मलाई से भी मोदग बना सकते हैं मलाई से मोदग बहुत ही जल्दी बनके रेडी हो जाते हैं यह मैं और मिल्क पाउडर एट करूँगी यह मैंने और मिल्क पाउडर एट किया है दीरे दीरे गाड़ा हो रहा है हमारे मिक्चर और मिल्क पाउडर एट करूँगी यह मैंने बनकप मिल्क पाउडर लिया था अभी मैं बनकप और लूँगी यह मलाई है तो यह अपना घी छोड़ देती है बाद मैं तो इसलिए हम मिल्क पाउडर को बाद में एट करेंगे जैसी यह घी छोड़ देगी आप देख सकते हैं कि यह दिरे दिरे बन रहा है इसमें मैं सुगर एट करूँगी मिक्स करेंगे इसको और देख यह मलाई है अपना घी छोड़ दिया है अभी यहां पर मैंने वनकप और मिल्क पाउडर लिया है और इसको एट करूँगी यह मैंने मिल्क पाउडर डाल दिया है देदे-देरे करके मीट पाउडर आड़ करेंगे यह और मिल्क पावडर एड किया है, यह पूरा इसमें टू कप मिल्क पावडर एड किया था, वन कप पहले और यह अपना घी छोड़ देगी तब, यह मैंने पूरा मिल्क पावडर एड कर दिया है, यह मेरी बचीवी सुगर्थी मैंने वो भी आट कर दिये, इसको लगातार चलाते रहेंगे, अभी मिक्षेट राई होने लगा है, कडाई को छोड़ने लग गया है, अब यह टू पार्ट में डिवाइट कर लिया है, एक में मैंने लाची पावडर एड किया है, इसको प्लेन लखूंगे, इसमें मैं कोकोव पावडर एड करूंगी, तो यह चोकलेट फ्लेवर के मोदग बनेंगे, ईसको मिक्स कर लूगी, और मैं में मिक्सी तो ग्रैंड कर लूगी, तो ढ मत्चे महीं हो जाता है, इसको मैं मिक्सी में पीस लिए आता ए और यह म्मिद बना रही हूँ, तो एक साइट मैंने प्ले नहीं रख शू किया है ब्लेवर से बढ़ाउट नहीं रहूचा介 उसको म यह बनाने हैं तो आप इसको बंद में अंदर से कर सकते हैं देखो यह मैंने कितने सुन्दर मोदक बन के रेडी होगे हैं तो यह मैंने चॉकलेट फ्लेवर का बनाया है तो आप मेरे स्टीब को टाइग है तेंक यू सो मच